अस्सलाम वालेकुम welcome to the Nur International University. आज का टॉपिक है how to find the course area. आप लोग लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि आपने लॉगिन कैसे करना है। तो अब आपके जब आपने लॉगिन कर लिया, लॉगिन करने के बाद आपके पास एक एरिया आ रहा है लेफ़्ट साइड पे माई कोर्सेज का। माई कोर्सेज के अंडर मेरे पास अभी एक टेस्ट कोर्स एनरोल्ड है। आपके पास अगर आप एक कोर्स पढ़ा रहे हैं, दो पढ़ा रहे हैं, जितने भी पढ़ा रहे हैं, आपके पास उतने कोर्स इसके इस टैब के नीचे माई कोर्स के टैब के नीचे डिस्प्ले हो रहे होंगे। आपने उस जिस भी कोर्स में एडिट करना है, कोई भी चीज़ एक्टिविटी करनी है, तो आप उस कोर्स पे क्लिक करेंगे। लेफ़्ट साइड पे जो भी कोर्स एरिया के नीचे आ रहा होगा उस पर क्लिक करेंगे। जैसे कि मैं क्लिक करके आपको कोर्स में लेके जाता हूँ। मैंने कोर्स पे क्लिक किया तो मेरे पास एक मेरे डैशबोर्ड आ गया, मेरे कोर्स का डैशबोर्ड आ गया। सबसे पहली जो एरिया आ रहा है ऊपर वो मेरा कोर्स नेम है, कोर्स का नेम आ रहा होगा। उसके नीचे कोर्स कोड आ रहा होगा, जहाँ पे मेरा कर्सर मूव कर रहा है, ये मेरा कोर्स कोड है। इसके साथ ही जो एक व्हील का आइकन है, व्हील के आइकन को क्लिक करेंगे। यहाँ पे काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ हैं। आपने अगर कोर्स को कोर्स की डिटेल्स को एडिट करना है तो उससे करेंगे। कोर्स कंप्लीशन की डेट डिफाइन करनी है तो इस पे डिफाइन करेंगे। एनरोलमेंट होना है, इस पे आपको वैसे ज़रूरत नहीं है ये चीज़ करने की। तो आपका एरिया जो है वो हमने यहाँ डिफाइन कर दिया, टर्न एडिटिंग ऑन। कोर्स में एक्टिविटी करने के लिए एक बटन हमने यहाँ बाहर ही डिफाइन कर दिया है, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आप एडिट कर सकेंगे। इस कोर्स में आप कोई अनाउंसमेंट डाल सकेंगे, आप कोई इसमें क्विज लगा सकेंगे, आप कोई इसमें लेक्चर अपलोड कर सकेंगे, आप कोई फीडबैक एरिया फीडबैक लगा सकते हैं कि स्टूडेंट उसमें क्लिक करें और अपने फीडबैक दें। आप उसमें कोई भी एक्टिविटी यूआरएल पेस्ट कर सकते हैं, कोई भी एक्टिविटी पेस्ट, जूम का लिंक पेस्ट कर सकते हैं। तो आपका जो है हंड्रेड परसेंट जो है ना वो इस बटन से आपको वो आ, आ, करना पड़ेगा। तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे टर्न एडिटिंग ऑन के, तो देखें सारी सारा एरिया जितना भी आप कोर्स में चीज़ें आ रही हैं वो सब एडिटेड मोड में आ गया। अब आप किसी भी एरिया को एडिट कर सकते हैं। तो इस तरह ये आप अपने जो है वो कोर्स को एडिट कर सकते हैं। अपने कोर्स के अंदर कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ को एडिट कर सकते हैं। तो इसमें मैं एक अनाउंसमेंट का एरिया बता देता हूँ कि अनाउंसमेंट को आपने कैसे एडिट करना है। आपने अनाउंसमेंट वाले एरिया को अगर आप यहाँ पे अनाउंसमेंट की जगह पे कुछ और भी ऐड कर सकते हैं, अनाउंसमेंट वन कर दें या अनाउंसमेंट या कुछ भी नाम देना चाहें तो बाय क्लिक एंटर, जब तक आप एंटर क्लिक नहीं करेंगे तो ये आपकी चेंजेस नहीं होंगी। अगर आप ये देखें, मैं अभी एंटर नहीं किया, मैं साइड पे कर्सर को क्लिक करता हूँ तो मेरी कोई चेंजेस नहीं हुई, ठीक है। तो आपने अपनी जो चेंजेस करनी है वो चेंजेस करके एंटर प्रेस करना है। जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो उसकी चेंजेस हो जाएंगी। अब इस अनाउंसमेंट एरिया के अंदर आपने कोई चीज़ ऐड करनी है तो आपने उसमें ये, ये एक अनाउंसमेंट का एरिया है, उसके नीचे ही आ रहा है ऐड एक्टिविटी एंड रिसोर्सेज। कोई भी चीज़ आपने अपलोड करनी है किसी भी एरिया में तो ऐड एन एक्टिविटी और रिसोर्सेज। अब यहाँ पे अब आपने कोई फाइल अपलोड करनी है, मींस कि आपने कोर्स की जो है वो टाइमलाइन या कोर्स के कोई भी चीज़ अपलोड करनी है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कोर्स फाइल, कोर्स फाइल लिखनी है और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल देनी है, डिस्क्रिप्शन डालनी है और जो भी डिस्क्रिप्शन डालेंगे उसको आपने डिस्प्ले करने के लिए डिस्प्ले का बटन ज़रूर आपको ऐड करना पड़ेगा। जब तक आप इसे पंच नहीं करेंगे तो आपकी ये जो भी इंस्ट्रक्शन दी होंगी आपकी तरफ से ये डिस्प्ले नहीं होंगी। उसके बाद अब मैं कोर्स फाइल लगाना चाह रहा हूँ तो कोर्स फाइल यहाँ पे अपलोड अ फाइल पे क्लिक करूँगा, चूज़ फाइल पे क्लिक करूँगा। चूज़ फाइल पे क्लिक करने के बाद मैं इस फाइल को अपलोड कर दूँगा। डबल क्लिक किया, अपलोड दिस फाइल। जैसे ही अपलोड किया आपने और अपलोड दिस फाइल पे क्लिक किया, ये कुछ सेकंड के बाद आपको एरिया पे ले जाएगा जहाँ पे सेव चेंजेस हो जाएंगी। ये आपकी फ़ाइल अपलोड हो गई है। अब आपने इसको हमने बाय डिफ़ॉल्ट सारी सेटिंग जो है वो ऐड की हुई है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। Just save and return to course, save and return to course करेंगे तो देखें मैंने एक फ़ाइल ऐड की है, वो यहाँ पे फ़ाइल ऐड हो गई है और उसकी डिस्क्रिप्शन ऐड हो गई है। तो ये अनाउंसमेंट का एरिया होगा। ये आज की वीडियो यहीं तक है। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको शेयर करूंगा how to upload a lecture. Thank you very much.